Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Awards and Honours के ऊपर। तो 2021 में जो भी Awards और Honours दिए गए हैं उससे रिलेटेड टॉप 30 क्वेश्चन आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है आपको हमारे चैनल पे। हर एक एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियो प्रोवाइड कराई जाएगी। और दोस्तों आपको पता होगा कि करंट अफेयर 2021 की हमने एक 600 प्लस क्वेश्चंस की हमने एक ई बुक लॉन्च करी है, जिसपे आपको फ्लैट 70% ऑफ प्रोवाइड कराया जा रहा है। ये जो ई बुक रहेगी सिर्फ आपको 29 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको बाई करने के लिए तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाके इसको बाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Who has been honored with the 15th Sheikh Zayed Book Prize 2021? तो 15वां शेख जायद बुक प्राइज जो दिया गया है 2021 में, वो किसको दिया गया है, इस प्राइज से किसको सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तहीरा कुतुबुद्दीन। तहीरा कुतुबुद्दीन जो है इनको सम्मानित किया गया है fifteenth Sheikh Zayed book prize 2021 से। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा? क्योंकि तहीरा कुतुबुद्दीन जो है ये एक भारतीय मूल की रहेंगी, तो इसलिए ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which Indian was honoured with the Rudolf V Schindler Award 2021? तो रुडोल्फ वी स्किंडलर अवार्ड जो दिया गया है 2021 में, उससे किसको सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा doctor D Nageshwar Reddy. Doctor D Nageshwar Reddy को सम्मानित किया गया है रुडोल्फ वी स्किंडलर अवार्ड 2021 से। Who is honoured with the International Booker Prize 2021? तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज जो दिया गया है 2021 में, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेविड डायोब। डेविड डायोब जो है इनको सम्मानित किया गया है इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 से। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप SSC सीजीएल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसकी शिफ्ट जो होंगी उसमें एक शिफ्ट में आपको 100% ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज 100% आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा 2021 के। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who has been awarded the UNESCO World Press Freedom Prize 2021? UNESCO World Press Freedom Prize जो दिया गया है 2021 में, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा मारिया रसा। मारिया रसा जो है इनको सम्मानित किया गया है UNESCO World Press Freedom Prize 2021 से। जो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज दिया गया है 2021 में, किसके द्वारा प्रेजेंट किया गया? तो यूनेस्को जो है, United Nation Educational Scientific Cultural Organization, इनके द्वारा प्राइज जो है ये दिया गया है, जिसका नाम रहेगा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज 2021।
Who was crowned the sixty ninth Miss Universe 2020? तो काफ़ी बार हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं, पहले भी आपको 100% इसका आंसर पता होगा कि सिक्सटी नाइन्थ मिस यूनिवर्स जो दिया गया है 2020 का, वो किसको दिया गया है, उससे किसको सम्मानित किया गया। तो हमारा आंसर हो जाएगा एंड्रिया मेज। एंड्रिया मेज जो है इनको सम्मानित किया गया है, इनको क्राउन दिया गया है सिक्सटी नाइन्थ मिस यूनिवर्स 2020 का। यहाँ पे आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि एंड्रिया मेज जो हैं ये कौन सी कंट्री से रिलेटेड रहेंगी, तो मैक्सिको जो कंट्री है वहाँ की नागरिक रहेंगी, जो कि मिस यूनिवर्स 2020 का जिनको क्राउन जो है वो, जिनको टाइटल जो है वो दिया गया है। Who was awarded the Whitley Award 2021? Whitley award जो दिया गया है 2021 में, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये भी आपके एग्जाम के लिए, ये किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा नुकलू फॉर्म। नुकलू फॉर्म जो है इनको सम्मानित किया गया है विटले अवार्ड 2021 से। ये क्वेश्चन भी 100% आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। Who has been honored with the Wildlife Innovator Award 2021? Wildlife Innovator Award किसको दिया गया 2021 का? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर कृति करण। डॉक्टर कृति करण जो है इनको सम्मानित किया गया है वाइल्ड लाइफ इनोवेटर अवार्ड 2021 से। Who is honoured with the World Food Prize 2021? तो दोस्तों वर्ल्ड फूड प्राइज से आपको क्या याद आया? वर्ल्ड फूड प्राइज से आपको याद आया होगा कि नोबेल प्राइज जो दिया गया था पीस के लिए 2020 में, वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया था। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है उनको सम्मानित किया गया था 2020 में नोबेल पीस प्राइज से, ये आपको ध्यान रखना है। तो वर्ल्ड फूड प्राइज जो दिया गया है 2021 का, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह। डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह जो हैं इनको सम्मानित किया गया है वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 से। जितने भी इंटरनेशनल Awards and Honours रहते हैं, अगर उसमें किसी भारतीय को सम्मानित किया गया है तो वो क्वेश्चन अपने आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state of India was given the E Panchayat Award for the year 2021? तो 2021 में ई पंचायत अवार्ड जो दिया गया है वो कौन सी स्टेट को दिया गया? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश जो स्टेट रहेगी उनको उन, उनके द्वारा जीता गया है ई पंचायत अवार्ड 2021 का। Which Indian was awarded the World Choreography Award 2020? तो वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 का किसको दिया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुरेश मुकुंद। सुरेश मुकुंद जो है इनको सम्मानित किया गया है वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 से, जो कि एक इंडियन कोरियोग्राफर रहेंगे।
Who was awarded the Japan's highest award Order of Rising Sun? तो जापान का जो सबसे बड़ा अवार्ड रहता है उसका क्या नाम रहेगा? तो वो रहेगा ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन। तो कौन से भारतीय हैं जिनको कि ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्यामला गणेश। श्यामला गणेश जो हैं इनको जापान का सबसे बड़ा ऑनर दिया गया है जो कि रहेगा Order of Rising Sun. Most important question. Who was recently awarded the International Invincible Gold Medal 2021? तो इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल जो दिया गया है 2021 का, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशांक। रमेश पोखरियाल निशांक जो है इनको सम्मानित किया गया है इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल 2021 से। ये कौन है? तो फॉर्मर एजुकेशन मिनिस्टर रहेंगे रमेश पोखरियाल निशांक, जिनको कि इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि अभी करंट टाइम में एजुकेशन मिनिस्टर कौन है इंडिया के, तो वो कौन रहेंगे? तो वो रहेंगे धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान जो हैं ये करंट टाइम में एजुकेशन मिनिस्टर हैं इंडिया के। इनसे पहले रमेश पोखरियाल एजुकेशन मिनिस्टर थे, जिनको हटा के ये जो पद है ये धर्मेंद्र प्रधान को दे दिया गया है। तो जितनी भी मिनिस्ट्री हैं उनकी जो न्यू अपॉइंटमेंट रहेंगी उसकी एक सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा चुकी है, जिसमें सारे मिनिस्टर्स डिस्कस करे गए हैं, तो आप उस वीडियो को जाके भी चैनल पे देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी बात रहेगी, आप नीचे देख सकते हैं 2000 क्वेश्चंस की एक ई बुक रहेगी जो कि हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है। इस पर आपको फ्लैट 67% ऑफ प्रोवाइड कराया जा रहा है। ये जो ई बुक रहेगी इसमें आपको 500 साइंस के क्वेश्चन, 500 करंट अफेयर्स के, 500 स्टैटिक gk के और 500 जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए गए हैं। ये ई बुक सिर्फ आपको 99 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। और ये आप मेरा यकीन मानिए, ये जो ई बुक रहेगी ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आपको एग्जाम्स में काफ़ी सारे क्वेश्चंस रहेंगे जो कि इस ई बुक से मिल जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाई कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which Indian player has been included into the ICC Hall of Fame in the year 2021? तो ICC Hall of Fame in the year 2021 में कौन से भारतीय प्लेयर हैं जिनको इंक्लूड करा गया है? तो इसमें टोटल 10 लोग हैं जिनको इंक्लूड करा गया है, उसमें से एक भारतीय प्लेयर रहेंगे तो उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वीनू मंकड़। वीनू मंकड़ जो है ये एक भारतीय प्लेयर हैं जिनको शामिल किया गया है आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2021 में। Which organization has recently announced to create the Kareem Abdul Jabbar Social Justice Champion Award? तो Kareem Abdul Jabbar Social Justice Champion Award जो है ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अनाउंस करी है, बनाने जा रही है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एनबीए। एनबीए जो है नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन जो है इनके द्वारा अनाउंसमेंट करी गई है इस अवार्ड को तैयार करने की, इस अवार्ड को क्रिएट करने की। तो ये जो क्वेश्चन रहेगा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम्स के लिए।
Who was recently awarded the Kalinga Ratna award 2021? तो कलिंग रत्न अवार्ड जो दिया गया है 2021 का, ये किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वभूषण हरिचंदन। विश्वभूषण हरिचंदन जो है इनको सम्मानित किया गया है कलिंग रत्न अवार्ड 2021 से। Recently who has been honoured with the FIH President's Award? तो FIH President's Award से किसको सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा वी के पांडियन। वी के पांडियन जो है इनको सम्मानित किया गया है FIH President's Award से। Who was recently awarded the GD Birla Samman? GD Birla Samman जो दिया गया है ये किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती। प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती जो है इनको सम्मानित किया गया है जीडी बिरला सम्मान से 2021 में। Which state government has recently announced to confer Bharat Ratna and Padma Awards at the state level from next year? तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने अनाउंसमेंट करी है कि वो भारत रत्न और पद्म अवार्ड जो हैं वो अगले साल से स्टेट लेवल पे देना स्टार्ट करेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम जो स्टेट रहेगी वहाँ पे, तो असम जो स्टेट रहेगी, स्टेट गवर्नमेंट है, इनके द्वारा अनाउंसमेंट करी है कि असम स्टेट में 2022 से भारत रत्न और पद्म अवार्ड जो हैं ये दिए जाएंगे स्टेट लेवल पे। Which organization was given the Green Energy Award 2021? तो ग्रीन एनर्जी अवार्ड जो दिया गया है 2021 का, वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा IREDA। IREDA जो है, IREDA limited जो है, इनको सम्मानित किया गया है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन रहेंगी इंडिया की जिसको कि ग्रीन एनर्जी अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2021 में। अब आपको ये पता होना चाहिए कि IREDA जो है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी Indian Renewable Energy Development Agency Limited. ये कब स्टैब्लिश हुआ था? तो 11 मार्च 1987 को इसको स्टैब्लिश किया गया था। ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who was awarded the Nelson Mandela World Humanitarian Award in 2021? तो जहां पे ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड आ जाता है या फिर पीस अवार्ड आ जाता है, वो क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो Nelson Mandela World Humanitarian, Humanitarian Award किसको दिया गया है 2021 का? तो हमारा आंसर हो जाएगा रोमाना सिन्हा सेगल। रोमाना सिन्हा सेगल जो है इनको सम्मानित किया गया है Nelson Mandela World Humanitarian Award 2021 से। Who was conferred with the India Biodiversity Award 2021? तो इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड जो दिया गया है 2021 का, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा साजी एनएम। साजी एनएम जो है इनको सम्मानित किया गया है, कॉन्फर किया गया है इंडियन बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 का।
CERAWeek Global Energy and Environmental Leadership Award was given to. तो CERAWeek Global Energy and Environment Leadership Award जो दिया गया है ये किसको दिया गया है? तो भारत के करंट टाइम में प्रधानमंत्री जो रहेंगे नरेंद्र मोदी, इनको सम्मानित किया गया है CERAWeek Global Energy and Environment Leadership Award से 2021 में। Who was honoured with the International Federation of Film Achievers Award 2021? तो इसका आंसर ज़्यादातर आप सबको पता ही होगा, International Federation of Film Achievers Award 2021 से कौन से भारतीय एक्टर को सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन को दिया गया है International Federation of Film Achievers Award 2021 का। Recently who was awarded the Allen Path Global Vision Award 2021? तो Allen Path Global Global Vision Award 2021 से किसको सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा गीता मित्तल। गीता मित्तल हैं जिनको कि अवार्ड दिया गया है, जिसका नाम रहेगा Allen Path Global Vision Award 2021। Who has been given the International ENI Award for 2020? तो इंटरनेशनल ENI award से किसको सम्मानित किया गया हाल ही में? तो हमारा आंसर हो जाएगा CNR Rao. CNR Rao जो है इनको सम्मानित किया गया है इंटरनेशनल ENI award से 2020 का। Which environment activist was recently given the prestigious UN Land for Life Award 2021? तो UN Land for Life Awards 2021 से किसको सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्याम सुंदर जानी। श्याम सुंदर जानी जो है ये एक इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट रहेंगे जिनको कि अवार्ड दिया गया है, एक प्रेस्टिजियस अवार्ड रहेगा UN Land for Life Award 2021। Who recently won the Century Lifetime Service Award 2020? तो सेंचुरी लाइफटाइम सर्विस अवार्ड 2020 किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा S T Bhaskaran. S T Bhaskaran जो है इनको सम्मानित किया गया है Century Lifetime Service Award 2020 से। Recently who was awarded the National Tansen Award 2020? तो नेशनल तानसेन अवार्ड जो दिया गया है 2020 का, ये किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा सतीश व्यास। सतीश व्यास जो है इनको सम्मानित किया गया है नेशनल तानसेन अवार्ड से 2020 के लिए। Which AIIMS has won the Kayakalp Award recently? Important question रहेगा, कौन से एम्स रहेगा जिसको कि कायाकल्प अवार्ड दिया गया है हाल ही में? तो हमारा आंसर हो जाएगा एम्स भुवनेश्वर। एम्स भुवनेश्वर जो है इनको कायाकल्प अवार्ड से सम्मानित किया गया है हाल ही में। तो दोस्तों एक हमने आपके लिए क्विज रखी है, क्विज का आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में हमको बताएं। तो क्विज ये रहेगी कि recently who was awarded the title of best wildlife photographer of the year 2021। काफ़ी बार इस क्वेश्चन को हम अपने चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं, अगर आप हमारी पुरानी वीडियोस देखते आ रहे हैं तो इसका आंसर आपको 100% पता होगा कि best wildlife photographer of the year 2021 से किसको सम्मानित किया गया है। और एक ये क्वेश्चन जो रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, जो ब्राज़ील में अमेज़न फॉरेस्ट है उसमें जो आग लगी थी उसका फ़ोटो खींचने की वजह से इनको इस इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो मैंने आपको हिंट भी दे दी है, इसका आंसर आपको ज़रूर पता होगा। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करके बताएं कि कौन है जिनको कि best wildlife photographer of the year 2021 से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिलेगी चैनल पे, जो कि आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया गया है। और दोस्तों 600 प्लस क्वेश्चन की करंट अफेयर की ई बुक रहेगी जो कि सिर्फ आपको 29 रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है, जिसमें जनवरी से लेके जून 2021 तक जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चंस हो सकते हैं सब डिस्कस करे गए हैं। साथ ही साथ 2000 क्वेश्चंस की भी एक ई बुक रहेगी जिसमें 500 science question, 500 current affairs, 500 static GK और 500 जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। इसमें जो करंट अफेयर रहेगा वो 2020 का फुल करंट अफेयर रहेगा। तो ये जो ई बुक रहेगी ये सिर्फ आपको 99 रुपये में प्रोवाइड कराई जा रही है। दोनों ही ई बुक आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। 70 टू 80 परसेंट जो आपका सिलेबस रहेगा आने वाले एग्जाम्स के लिए वो इन ई बुक में कवर कर लिया गया है। तो आप इनको ज़रूर बाय करें, इनसे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। धन्यवाद दोस्तों।